हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका चाय और Code के एक नए वीडियो में। ये वीडियो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है क्योंकि हम कुछ इंस्टॉलेशन स्टेप्स के बारे में जानेंगे। देखिए, इंस्टॉलेशन काफ़ी डिफिकल्ट हो सकता है, स्पेशली जब हम mobile development के बारे में सीख रहे हैं। और जैसा कि मैंने पहले भी एक वीडियो में आपको बताया था, mobile development वेब डेवलपमेंट से थोड़ा सा ट्रिकी होता है और इंस्टॉलेशन काफ़ी ट्रिकी होता है, इसलिए ज़्यादातर लोग यहाँ पे नहीं होते। भीड़ कम है तो अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे किस तरह से हम flutter का इंस्टॉलेशन कर सकते हैं विंडोज़ के ऊपर और कैसे उसका सेटअप कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, बहुत ही बेसिक्स है। बस आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में कि जब भी आप कोई प्रोग्राम इंस्टॉल करते हैं तो हमें विजुअली तो वो इंस्टॉल हो जाता है, विजुअली वो ओपन भी हो जाता है, लेकिन कुछ उसके एनवायरनमेंट वेरिएबल्स और पाथ सेट करने होते हैं ताकि दूसरा प्रोग्राम हमारे इस प्रोग्राम को इन्वोक कर सके और प्रोग्रामेटिकली उसको ओपन कर पाए। ये होना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप जावा सीख रहे हैं, एंड्रॉयड सीख रहे हैं, कोई सा भी mobile development या कोई भी डेवलपमेंट सीख रहे हैं, ये होना कंपलसरी है। तो चलिए फटाफट मैं आपको बता देता हूँ कि flutter का इंस्टॉलेशन कैसे किया जाता है। बहुत ही आसान है, बड़ा ही बेसिक है। आ, बस आपको एनवायरनमेंट वेरिएबल्स का ध्यान रखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमारे बेसिक से। सबसे पहले आपके पास चाहिए नोड जे एस। नोड जे एस तो इंस्टॉल चाहिए, कोई एक्सेप्शन इसमें है ही नहीं। हाँ, मैं मेरे को पता है कि flutter dart पे काम करता है, वो नोड जावास्क्रिप्ट या फिर टाइपस्क्रिप्ट पे नहीं करता, बट इसकी ज़रूरत आपको आगे जाके पक्का पड़ेगी कहीं ना कहीं, तो इसको प्लीज़ इंस्टॉल रखिए। आप चाहे L T S version, long term support version लिखिए या फिर करंट वर्जन लिखिए, जैसा भी आपका मन करे, कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है। अच्छा, ये इंस्टॉल करने के बाद क्या है, एक बार कमांड लाइन पे आप चेक कर लीजिएगा। वैसे तो बहुत ईजी सा इंस्टॉलेशन है, next next I agree okay करके हो जाता है काम, बट ठीक है, बेसिक एक बार चेक कर ही लेते हैं। कुछ भी नहीं करना, आ, लिखना है आपको नोड डैश वी, तो नोड वर्जन आ जाएगा इसके साथ फ्री में। हाँ जी, फ्री में आता है। एन पी एम, जिसके अंदर भी आप N P M dash V लिख दीजिए। कोई भी अगर वर्जन आपको दिख रहा है इससे मिलता जुलता 9.6 या उससे अबव या फिर 20.3 या उससे अबव, दोनों में से कोई भी है चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, दूसरा क्या चाहिए हमें, चाहिए ओपन जे डी के। अब ओपन जे डी के आपको चाहिए वर्जन 11। हाँ जी, वर्जन 11 ही चाहिए। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब आप ओपन जे डी के सर्च करें आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, कोई सा भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। आ, मुझे सबसे ईजी लगा ओपन लॉजिक, मैंने जस्ट इस पर क्लिक करा, इसने मुझे कहा कि अच्छा ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि ठीक है मैं यहाँ से सेलेक्ट कर सकता हूँ कि मुझे चाहिए अभी जावा 11। आपको जब तक अगर हो सकता है 17 चाहिए हो तो 17 सेलेक्ट कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। मुझे पता है मैं विंडोज़ पे हूँ, और याद रखिएगा जे डी के चाहिए, जे आर ई नहीं चाहिए। बस एम एस I install कर लीजिएगा, Microsoft installer, next next I agree okay. बस ये ध्यान रखिएगा कि इसने जहां भी आपके इंस्टॉल किया है वो पाथ आपको पता है, क्योंकि वो पाथ आपको ज़रूरी होगा। अब मैंने जब ये इंस्टॉल किया था तो एक्चुअली में इसने मुझे एक एरर दिया, not error तो नहीं कहूँगा, बट हाँ इसने मुझे कहा कि ये जावा अंडरस्कोर होम वेरिएबल है, मैं सेट नहीं करूँगा। तो मैंने कहा क्यों नहीं करोगे, बिल्कुल कीजिए। तो ड्रॉप डाउन में ऑप्शन था, मैंने कर लिया वहाँ से सेलेक्ट, बट फिर भी तसल्ली थोड़ी ना होती है इतने में। तो मैंने इसको करा क्लोज। उसके बाद मैं गया अपने फोल्डर के अंदर, या एक्सप्लोरर जो भी बोलते हैं आप इसको, फोल्डर ही बोलेंगे अभी तो। सी ड्राइव के अंदर गया, प्रोग्राम फाइल्स में गया, तो इसने इंस्टॉल कर रखा था इसको ओपन लॉजिक फोल्डर के अंदर। हाँ जी, ऐसे डायरेक्ट नहीं करा, ओपन लॉजिक के अंदर गया, यहाँ पे गया और इसके बिन के अंदर सारी इसकी लाइब्रेरी रिपोजिटरी जो भी थी वो सब यहीं पे मिल गई। उसके बाद मैंने सर्च करा कि मुझे जाना है कहाँ पे, एनवायरनमेंट वेरिएबल पे, तो मैं कर्सर लेके गया यहाँ पे और ई एन वी जैसे ही टाइप किया तो इसने बोला एनवायरनमेंट वेरिएबल ये रहे। अब यहाँ पे मैंने क्लिक करा एनवायरनमेंट वेरिएबल्स पे, थोड़ा जल्दी हो रहा है क्या? अरे बहुत आसानी तो है, बस क्लिक ही तो कर रहा हूँ फोल्डर्स पे। <laughs> तो यहाँ पे देखिए मैंने क्या करा, जावा होम यहाँ पे एक ऐड कर दिया और एक यहाँ पे भी जावा होम ऐड है, तो सिस्टम वेरिएबल और एनवायरनमेंट वेरिएबल दोनों पे है। अब आप कैसे करेंगे, कुछ नहीं करना आपको, यहाँ पे न्यू पे क्लिक करिए, यहाँ पे वेरिएबल का नाम डाल दीजिए, तो कितना आसान है देखिए, जावा अंडरस्कोर होम, और जो आपने डायरेक्टरी से कॉपी किया थी वैल्यू वो यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, बस इतना सही तो करना है। अब देखिए मैंने यहाँ पे पूरा जे डी के यहाँ पे जावा होम मेरे पास है, यहाँ पे भी मेरे पास जावा होम है, तो दोनों अब मेरे पूरे सिस्टम को पता है कि जावा इसमें इंस्टॉल है। ये इंस्टॉल होना बहुत ही ज़रूरी है। सिर्फ इतना ही नहीं एक्चुअली में ये जो सिस्टम वेरिएबल है इसके अंदर देखिए आप एडिट करेंगे जैसे ही एक और यहाँ पे है पाथ, इस पाथ को जैसे मैं क्लिक करता हूँ एडिट पे तो देखिए सबसे पहली यहाँ पे पाथ है वो है सेम आपके बिन तक, जो जेडीके आपने इंस्टॉल करा उसके बिन तक, ताकि जावा को मैं इन्वोक कर पाऊँ प्रोग्रामेटिकली कमांड प्रॉम्प्ट से भी। कुछ नहीं करना है, यहाँ पे बस न्यू पे क्लिक करना है और देखिए एक और वैल्यू आपके पास आ गई, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए और मूव अप डाउन, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। तो बस यही सब किया मैंने और जावा मेरे पास इंस्टॉल हो गई सिस्टम में, बहुत ही आसान था। अब इसके बाद एक बार आपके सेल, ये जो शेल है आपके पास, इसको सोर्स करना पड़ता है। सोर्स करने का मतलब क्या है, रीस्टार्ट करना पड़ता है बेसिकली। आप इसको क्लोज करके एक बार ओपन कर लीजिए ताकि आपके सारे एनवायरनमेंट वेरिएबल्स लोड हो जाए। इसके बाद आपने जैसे ही बोला जावा डैश वर्जन, तो उसने बोला ठीक है जावा इंस्टॉल है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। उसके बाद थर्ड स्टेप में हम आ गए हैं हमारे पास एंड्रॉयड स्टूडियो। हाँ जी, एंड्रॉयड स्टूडियो के पेज पे कैसे आए? कुछ नहीं, गूगल पे जस्ट सर्च करा एंड्रॉयड स्टूडियो डाउनलोड, उसने कहा यहाँ से कर लो, मैंने कहा ठीक है आप बोलते हैं तो मान लेते हैं बात को। तो हम गए यहाँ पे एंड्रॉयड स्टूडियो और एंड्रॉयड स्टूडियो यहाँ से डाउनलोड। अच्छा, flutter के पेज पे जाएंगे, वहाँ पे भी ये सब करने को बोल रखा है, इसलिए पहले ही एडवांस में बोल रहा हूँ, सारा तो नहीं बोल रखा बट हाँ वो भी कुछ कुछ यही कहते हैं। Direct S D K tool download मत करना क्योंकि वो नहीं चलेंगे ऐसे। तो एक बार आपने डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लिया, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद एंड्रॉयड स्टूडियो को स्टार्ट करिए क्योंकि कुछ बेसिक सेटअप इंस्टॉलेशन इसके बाद भी होता है। हाँ जी, ये आप इंस्टॉल कर लिया, अब ये ओपन हो रहा है यहाँ पे, एक बार ओपन हो जाए उसके बाद हम यहाँ पे जाते हैं एक्शंस पे और गए एस डी के मैनेजर। अच्छा, दो वैल्यूज़ है, एस डी के मैनेजर और वर्चुअल डिवाइस मैनेजर। पहले एस डी के मैनेजर, ठीक है, तो एस डी के मैनेजर पे गए हम यहाँ पे और ओपन कर लेते हैं इसको। अच्छा, अब क्या है, सबसे पहले तो देखिए आपके पास ये जो एनवायरनमेंट वेरिएबल्स है, सी ड्राइव यूजर्स, फिर लैपटॉप का जो भी नाम आपने रखा है, फिर app data local Android S D K, हाँ ये पाथ, हाँ जी सेट करना पड़ेगा ये पाथ भी।
Uh, सबसे पहले तो देखिए आप कौन सा एपीआई लेवल इंस्टॉल कर रहे हैं। uh, जो सबसे लेटेस्ट है वो तो करिएगा, उसके पीछे एक दो वर्जन और करिएगा, क्योंकि कई बार लेटेस्ट जो flutter होता है या फिर लेटेस्ट जो react नेटिव होता है जहाँ पे भी आप काम कर रहे हैं वो कटिंग एज को सपोर्ट नहीं करता है। तो मेरे को 34 भी करना पड़ा और 33 भी करना पड़ा। आप अगर 35 में इंस्टॉल कर रहे हैं तो 35 करिएगा और 34 भी कर लीजिएगा, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम है ही नहीं। इसके बाद एस डी के टूल्स, देखिए मिनिमम जो आपको चाहिए वो एक तो चाहिए Android S D K build tool, ये तो चाहिएगा चाहिएगा। Android S D K command line tool hundred percent चाहिएगा, कोई ऑप्शन है ही नहीं, एस्केप है ही नहीं। एमुलेटर, अच्छा इसमें से कुछ एमुलेटर वगैरह ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होंगे तो बार बार करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाइपरवाइजर बिल्कुल करिएगा, चाहिए होता है आजकल ये। Android S D K platform tools ये भी चाहिए, हाँ जी, कोई एक्सेप्शन नहीं है इसमें। और लाइसेंस भी चाहिएगा, तो ये लाइसेंस आप इंस्टॉल करें या फिर आप ये गूगल प्ले सर्विसेज दोनों कर लेंगे, बहुत अच्छा होगा। मैं भी इसको करूँगा अभी जब मैं और ऐप्स बनाऊँगा, बट दोनों कर लीजिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है जी, ये हो गए सारे इंस्टॉल, बस अप्लाई करके ओके करिएगा। ऑब्वियस सी बात है इंटरनेट लगेगा काफ़ी, बट एक बार ही लगता है। ठीक है जी, ये हो गया ओके इंस्टॉल। इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, आप बना सकते हैं एक वर्चुअल डिवाइस मैनेजर। कुछ नहीं करना है आपको, यहाँ पे क्रिएट न्यू डिवाइस पे क्लिक करना है। उसके बाद कौन सा इंस्टॉल करना है आपको, कौन सा फ़ोन चाहिए वो सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे सिक्स प्रो चाहिए आपको पिक्सल का। नेक्स्ट करते ही आप चूज़ कर लीजिए कौन सा एपीआई चाहिए आपको, 34 चाहिए, 33 चाहिए, जो भी आपको डिवाइस चाहिए वो आप ले लीजिए और बस आपका डिवाइस एक तैयार हो जाएगा, वर्चुअल डिवाइस एमुलेटर। क्लिक करिए और प्ले बटन पे क्लिक करते ही आपके पास वो डिवाइस लॉन्च हो जाएगा। अच्छा, वो डिवाइस तो लॉन्च हो जाएगा, लेकिन उसके साथ साथ क्या होगा, अभी आपने पाथ सेट नहीं करा है। याद है मैंने बताया था आपको एंड्रॉयड एस डी के मैनेजर के अंदर सी ड्राइव, हाँ जी वही वही पाथ आपको देखना पड़ेगा एक बार, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग होता है। देखिए सी ड्राइव, यहाँ पे गए हम हमारे पास यूज़र्स के अंदर, फिर जो कंप्यूटर का नाम था वहाँ पे गए, और इसके बाद हमें जाना था ऐप डेटा में, बट ऐप डेटा फोल्डर तो है ही नहीं, हिडन भी नहीं है क्योंकि डॉट फाइल्स भी मैंने सारी ओपन कर रखी है। हाँ जी, तो क्या करना पड़ेगा इसके लिए, तो कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा मेरा कर्सर फ्रीज हो रहा है, आ, कुछ भी नहीं करना आपको, यहाँ पे सीधा सा यहाँ जाइए और बोलिए फॉरवर्ड स्लैश, हाँ जी, और बोलिए उसको कि मुझे जाना है ऐप डेटा के अंदर, एक और फॉरवर्ड स्लैश और एंटर। देखिए आप आ गए उसके अंदर, हाँ जी, मैनुअली। कई बार विंडोज़ क्या करता है, कुछ आपके साथ सिस्टम को गेम करने की कोशिश करता है और कुछ फोल्डर्स का आपको एक्सेस दिखाता ही नहीं है कभी। अब अलग अलग कहानी है विंडोज़ की, तो इस तरह से ही होगा। तो चलिए इसके बाद जाइए लोकल के अंदर, यहाँ पे आपको दिख जाएगा एंड्रॉयड और आपको सारे टूल्स मिल जाएंगे यहाँ एस डी के, और यहाँ पे देखिए आपको बिल्ड टूल्स भी मिल गए, आपको यहाँ पे प्लेटफॉर्म भी मिल गया, प्लेटफॉर्म टूल्स भी मिल गए, और प्लेटफॉर्म टूल्स के साथ साथ आपको एमुलेटर भी मिल गया है। तो ये सारे टूल्स। अच्छा, अब इसमें से सेट कितने करने हैं पाथ, हाँ जी वो भी बता देता हूँ एक एक करके, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बट कॉपी यहीं से करिएगा पाथ पूरा यहाँ पे आके। जैसे एमुलेटर कर रहे हैं तो प्लीज़ एमुलेटर के अंदर आके यहाँ पे, uh, जैसे एमुलेटर के अंदर आते हैं यहाँ पे, और फिर यहाँ से बस क्लिक करके ये कॉपी करिएगा। पाथ यहीं से कॉपी करिएगा, मेरी फाइल्स में से कॉपी करेंगे फिर प्रॉब्लम आएगी, कहेंगे फिर बताया नहीं था, बताया था आपने नहीं सुना था। तो ठीक है, तो यहाँ पे आते हैं एनवायरनमेंट वेरिएबल्स में, मैं आपको सारे पाथ दिखाता हूँ मैंने कहाँ कहाँ कैसे सेट करे हैं। ये एनवायरनमेंट वेरिएबल्स पे आ गए, वापस से एनवायरनमेंट वेरिएबल पे, और इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले एंड्रॉयड होम सेट करा है यूज़र के लिए भी और सिस्टम के लिए भी, ठीक है। वैसे तो दोनों में कॉमन सेम रखिए तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि सिस्टम लेवल के वेरिएबल यूज़र के पास भी होते हैं, बट यूज़र के वेरिएबल सिस्टम के पास नहीं होते हैं। तो सिस्टम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट दोनों में करिएगा ज़्यादा अच्छा रहता है। एंड्रॉयड होम देखिए क्या है, एंड्रॉयड एस डी के, तो यहाँ तक रखा है मैंने, और यहाँ पे भी मैंने एंड्रॉयड होम रखा है और एंड्रॉयड एस डी के, तो दोनों में रखिएगा। इसके बाद क्या करा है मैंने, ये जो पाथ वेरिएबल है इसको देखिए एडिट करता हूँ और दिखाता हूँ। तो देखिए मैंने एंड्रॉयड एस डी के रखा है और मैंने एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म टूल्स भी रखा है, एमुलेटर भी रखा है, टूल्स भी रखा है, टूल्स के अंदर बिन भी रखा है। अब इसके अंदर क्या है, कुछ ए डी बी वगैरह टूल्स होते हैं जो कि एक्चुअली में आपके डिवाइस को फाइंड करने के लिए और उसके लिए काफ़ी काम आते हैं। तो जब आपका flutter उसको इन्वोक करेगा तो इन टूल्स से, इन पाथ से ही करेगा। ये पाथ प्रॉपरली सेट नहीं है, फिर आपका एमुलेटर चलेगा नहीं, फिर आप कहेंगे flutter बहुत बेकार है क्योंकि वो चलता ही नहीं है। बेकार नहीं है, वो चलता है, आपने पाथ सेट नहीं करे हैं, ठीक है। तो इसी तरह से मैंने सेम यहाँ पे भी जो हमारे पास पाथ वेरिएबल है, आ, ये रहा पाथ वेरिएबल, यहाँ पे भी वो सारे ही वेरिएबल एक्चुअली मैं सेट करने हैं। अभी मैंने एस डी के कर दिया है आ, और एस डी के प्लेटफॉर्म टूल्स कर दिए, बाकी के भी मैं करूँगा बट अभी इतने से काम हो रहा है मेरा, बट दोनों में सेम रहे तो ज़्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। इतना हो गया flutter के बारे में बताऊंगा। ये है बेसिक सेटअप, हाँ जी, इतना तो करना ही करना है, इसके बिना आगे बढ़ना ही नहीं है, ठीक है। इतना सब हो गया। अब आप आ सकते हैं अपने flutter के इंस्टॉल पेज पे। तो जैसे मैं flutter के इंस्टॉल पेज पे गया, इसने कहा flutter यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। मैंने कहा ठीक है जी, यहाँ पे क्लिक करा और ऑब्वियसली बात है विंडोज़ पे हूँ तो विंडोज़ वाले तो काम करेंगे। तो विंडोज़ पे गए, इसने कहा ये सारी सिस्टम रिक्वायरमेंट है, ये flutter आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। मैंने कहा ठीक है जी। यहाँ से डाउनलोड करने के बाद इन्होंने कहा है कि इसको कुछ सी ड्राइव के अंदर, सोर्स के अंदर, flutter के अंदर रख लीजिए, चाहे तो आप यहाँ रख लीजिए, चाहे तो डेस्कटॉप पे रख लीजिए, आ, लेकिन एक बार जहाँ रखा है वहाँ से मूव मत करिएगा, क्योंकि वही आपका प्रोग्राम फाइल्स, जो भी प्रोग्राम्स की जो फाइल्स है वो यही है, तो उसको मूव मत करिएगा। अच्छा, यहाँ पे रेकमेंड भी करते हैं कि सी ड्राइव प्रोग्राम फाइल्स में मत रखिएगा, क्योंकि एलिवेटेड परमिशन वगैरह लगती है, तो प्लीज़ ये मत करिएगा। मैंने क्या करा, इसको डाउनलोड करके रख दिया है यहीं डेस्कटॉप पे। तो ये रहा हमारा flutter. अब मुझे क्या करना है, कुछ नहीं, यहाँ क्लिक करके ये flutter का पूरा पाथ है। एक्चुअली में बिन चाहिए क्योंकि सारी एक्चुअली में बिन फाइल्स वहीं तो होती है जहाँ से flutter रन करेगा। तो ये रहा बस एज it is, मैंने यहाँ गया, कॉपी करा। अब क्योंकि मुझे पता है एनवायरनमेंट वेरिएबल्स क्या होते हैं, इतना सब कुछ पढ़ ही लिया तो अब तो पता रहेगा ही। तो मैं आ गया सर्च के अंदर और बोला ई एन वी, इसने दे दी एनवायरनमेंट वेरिएबल्स। मैं सिंपली गया एनवायरनमेंट वेरिएबल्स के अंदर और पाथ को सिलेक्ट करा, एडिट करा। एक्चुअली मैं यहाँ पे भी करना चाहिए था बट मैंने अभी डायरेक्ट सिस्टम वेरिएबल में कर दिया। तो ये रहे हमारे पाथ, एडिट करा और ये रहा हमारा flutter बिन, ये रहा flutter बिन। तो flutter बिन हमारे पास अवेलेबल है। अब मुझे पता है कि कभी भी मैं कमांड लाइन से या कोई और प्रोग्राम बेस्ड flutter की फाइल्स को ओपन करना चाहेगा तो बहुत आसानी से हो जाएगा। तो अब आपको एनवायरनमेंट वेरिएबल्स की कहानी समझ में आ गई है। अब कभी भी आपको इंस्टॉलेशन की प्रॉब्लम होपफुली नहीं होगी। और वैसे आप चाहे और Code पे हैं, प्रॉब्लम होनी भी कैसे है, यहाँ पे आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बात ही खत्म है।
ठीक है, चलिए अब कमांड प्रॉम्प्ट पे आते हैं हम। अब क्या है कि आप कमांड चला सकते हैं flutter की, पर कमांड कौन सी है वो भी देख लेते हैं अभी। तो आप जैसे यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, ये सारा काम हम कर चुके हैं। अब हमें सीधे चाहिए where command, where flutter dart. तो वेयर एक्चुअली में एक यूटिलिटी है, मैक में और लिनक्स में आती थी, अभी विंडोज़ में भी आती है। आ, तो आप वेयर करके और flutter इससे पूछ सकते हैं कि flutter कहाँ पे है, तो ये दीजिए, बता दिया flutter. अगर आपको flutter और dart दोनों पूछने हैं तो दोनों पूछ लीजिए, दोनों के नाम बता देगा आपको। और इसके अलावा आप चाहें तो और भी कमांड चला सकते हैं। देखिए flutter dart भी चला सकते हैं, flutter डॉक्टर भी चला सकते हैं, ये देखने के लिए कि सब कुछ इंस्टॉल है क्या प्रॉपरली, सबके पाथ सेट है नहीं है, ये भी हम चला के देख लेते हैं। इसको थोड़ा सा श्रिंक कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये लीजिए, थोड़ा सा श्रिंक कर लिया। अब हम चला लेते हैं यहाँ पे flutter डॉक्टर। तो अगर प्रॉपरली आपके पाथ सेट वगैरह होंगे तो ये बता देगा, ठीक है। विंडोज़ वर्जन भी इंस्टॉल्ड है प्रॉपरली, और एंड्रॉयड भी इंस्टॉल है, क्रोम भी इंस्टॉल है, विजुअल स्टूडियो भी, सब इंस्टॉल्ड है। अगर कुछ आपके इंस्टॉल नहीं है, जैसे वी एस Code नहीं है तो भी चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। वैसे तो वी एस Code पे ही करेंगे सारा काम। तो अभी सब कुछ अच्छे से बता दिया। आपके अगर कुछ और बताता है कि flutter देखिए प्रॉपरली आपका चैनल नहीं है तो अपडेट कर लीजिएगा, दूसरा डाउनलोड कर लीजिएगा। अब मेरे पास एंड्रॉयड टूल चेन वगैरह सब कहाँ से आई, क्योंकि उसको पता था कहाँ पे सारे प्रोग्राम पाथ सेट है। प्रॉपरली पाथ सेट होंगे तो सब कुछ ठीक आएगा, वरना प्रॉब्लम तो आएगी। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे। अब इन्होंने कहा कि कैसे क्या करना है। देखिए एंड्रॉयड सेटअप ऑलरेडी हम कर चुके हैं, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। एक कमांड यहाँ पे ये भी है एंड्रॉयड के लाइसेंसेस की। तो लाइसेंसेज एक्चुअली में आपको एक्सेप्ट करने पड़ते हैं। वैसे तो आप फर्स्ट जब एमुलेटर रन करते हैं मोस्टली वहीं एक्सेप्ट हो जाते हैं, बट कुछ कुछ रह जाते हैं। तो उनको रन करने के लिए कुछ भी नहीं करना है, बस यहाँ पे flutter doctor dash dash android dash licenses लिख दीजिए और जो भी लाइसेंसेज है बस वाई प्रेस करके एंटर करके सारे लाइसेंसेज एक्सेप्ट कर लेंगे। मैंने जस्ट किए ही थे तो अभी एक्सेप्टेड हैं सारे के सारे। अब उसके बाद ये कह रहे हैं कि flutter की ऐप कैसे बनाएंगे। अच्छा, ऐप बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, आ, हम वी एस Code ओपन करते हैं और वी एस Code में ही कर लेते हैं सारा काम। तो ओपन करते हैं पहले वी एस Code को। ये लीजिए हमारा विजुअल स्टूडियो Code, आपने भी शायद यही कर रखा होगा। ओके, तो इसको मैं अभी ऐप डायरेक्टरी को डायरेक्ट ही यहाँ पे लोड कर देता हूँ। एक्चुअली में मुझे ऐप डायरेक्टरी चाहिए, ये लीजिए, ये आ गई मेरी ऐप डायरेक्टरी। अब इसके अंदर क्या है, और भी कुछ फोल्डर्स वगैरह है। हम यहाँ पे फ्रेश ऐप बना के देखेंगे किस तरह से होती है। थोड़ा सा फुल स्क्रीन हो जाए, ये लीजिए। अच्छा, अब इसके लिए पहले क्या करना पड़ेगा, आपको एक्सटेंशन में जाना पड़ेगा और आपको flutter सर्च करना पड़ेगा। flutter और dart दोनों करने पड़ते हैं इंस्टॉल। तो ये flutter है फर्स्ट, मैंने इंस्टॉल कर रखा है, आप भी कर लीजिएगा। और इसके अलावा आपको dart भी चाहिएगा तो dart भी आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, बहुत ही आसान है। ये रहा dart, क्योंकि लैंग्वेज dart है तो ऑब्वियस सी बात है ये तो चाहिएगा चाहिएगा। ये वाला नहीं, फर्स्ट वाला dart चाहिए, तो ये भी मैंने इंस्टॉल कर रखे हैं। ये दोनों जब आप इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको एक्चुअली में एक ऑटोमेटिकली यूटिलिटी मिल जाती है नई ऐप्स बनाने के लिए। कैसे मिलती है वो भी आपको बताते हैं। आप प्रेस करिए कंट्रोल शिफ्ट और पी, और आप लिखिए यहाँ पे flutter. तो देखिए आ गया फर्स्ट आपका flutter न्यू प्रोजेक्ट। और भी है change S D K, clean project, बहुत सारे कमांड्स है। धीरे धीरे जब आप करेंगे तो सीख जाएंगे और भी। अभी न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करिए। कौन सी एप्लीकेशन बनानी है? Application, empty application, module, package, skeleton. हमें एप्लीकेशन ही बनानी है तो हम एप्लीकेशन को सिलेक्ट करते हैं। अभी बोलेगा कहाँ एप्लीकेशन बनानी है, मुझे तो यहीं बनानी है, तो नया फोल्डर का नाम दे देते हैं। इसको बोल देते हैं चाय और flutter, क्योंकि एक्चुअली में यही तो करना है। तो ये लीजिए चाय और flutter, इस फोल्डर को हमने सेलेक्ट किया। flutter के एप्लीकेशन का अब नाम, वो फोल्डर नाम था, अभी flutter एप्लीकेशन वन ही नाम दे देते हैं, या फिर आप चाहें तो यहाँ पे चाय और flutter नाम दे दीजिए और एंटर करिए। अब क्या होगा, flutter डॉट क्रिएट एक रिपोजिटरी को कॉल करता है, वो सारी फाइल्स यहाँ पे डाउनलोड करती है और यहाँ पे आपको इस तरह से flutter मिल गया। चलिए अब सारी आपके पास फाइल्स आ गई है और आप F5 press करके इनको रन भी कर सकते हैं। रन करने से पहले ध्यान रखिएगा कि आपका एमुलेटर रनिंग स्टेट में है या नहीं है, क्योंकि अगर ये रनिंग स्टेट में होगा तो ऑटोमेटिकली flutter डिटेक्ट कर लेगा क्योंकि पाथ सेट है, वरना ये इसको क्रोम में रन करने की कोशिश करेगा। तो अभी हम यहाँ पे जाके और ऑब्वियसली बात है F5 press कर देते हैं तो रन एंड डिबग स्टार्ट हो जाएगा। बॉटम में आपको बता देगा, देखिए मुझे पिक्सल सिक्स मिला है यहाँ पे, तो बॉटम में इसने बता दिया वहाँ पे पिक्सल सिक्स आपको मिला है। अभी यहाँ पे लगेगा थोड़ा सा टाइम, हाँ जी, चाहे flutter हो चाहे react नेटिव हो, देखिए फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन जब इंस्टॉल होती है बहुत बड़ा source Code होता है ऐप वगैरह के लिए, उसको ऑप्टिमाइज़ किया जाता है, फिर उसको इंस्टॉल किया जाता है, एपीके बनती है, एपीके को डिप्लॉय करते हैं, काफ़ी प्रोसेस होता है। बट एक बार जैसे ही बन गई उसके बाद तो हॉट रिलोड टेक ओवर कर लेता है, तो आप फटाफट कर सकते हैं, तो इतनी कोई बुरी बात नहीं है। अच्छा एक चीज़ और, ये अगर आपने एक बार रन कर लिया उसके बाद आप अपना रियल डिवाइस कनेक्ट करके भी आप flutter ऐप्स को चला सकते हैं, लेकिन एक बार तो आपको ये सारा एमुलेटर चाहिएगा चाहिएगा। ऐसा नहीं कि मेरे को एंड्रॉइड इंस्टॉल ही नहीं करना, एंड्रॉइड स्टूडियो और सीधे चला लूँगा, नहीं, आपको लाइसेंसेज, एस डी के टूल्स चाहिए होते हैं। अच्छी बात यह है कि अगर आपने एक बार इंस्टॉल करके चला लिया है, हो सकता है आपके लैपटॉप पे थोड़ा लोड हो, लेकिन नेक्स्ट टाइम पे आप कभी एंड्रॉइड स्टूडियो तो चलाएंगे नहीं, सीधा अपना फ़ोन यूज़ कर लेंगे केबल के थ्रू। उसका फ़ायदा यह है कि देखिए ओएस के अंदर जब तक कोई फाइल रखी हुई है कोई प्रॉब्लम नहीं करती है, वो फाइल जब रैम में लोड होकर एग्जीक्यूट होती है तभी तो लैपटॉप पे लोड आता है। तो एंड्रॉयड स्टूडियो से इतनी चिंताजनक कोई बात नहीं है, बेसिक हो जाता है काम। अच्छा चलिए, काफ़ी कुछ इसने लोड कर लिया और हमारी ऐप भी तैयार है। बातों ही बातों में देखिए, और आप इसको कर सकते हैं वन टू थ्री और आपकी बेसिक flutter ऐप अब तैयार है। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा वीडियो, काफ़ी कुछ समझ में आया होगा कि क्या इंस्टॉलेशन है, क्या प्रोसेस है, क्या बिहाइंड the scene है, कहाँ कहाँ आप गलती कर रहे थे। तो अब आप वो सारी गलती सीख गए हैं, अब उम्मीद है आगे नहीं करेंगे और इसी तरह से आप चाय और Code को सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि सीखने को यही मिलता है, सबसे बेस्ट मिलता है, एक्सपीरियंस के साथ मिलता है, आसान भी मिलता है। इतना प्रमोशन कर दिया है, अब तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए, कब तक सर्च कर करके आते रहेंगे। एक सब्सक्राइब अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है और वीडियो और तेज़ी से आते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।